रस्से को एक तरफ से स्वीटी और रमोला थामे हैं तो दूसरी ओर से सावरी ने भी अभी तक रस्सी पर अपनी पकड़ नहीं बनाई थी। तभी वह अपनी दोनों चुटियों को लेकर रस्सी पर लपेट लेती है और फिर हाथ दोनों पीछे कर लेती है। सब लोग सांवरी को हैरान होकर देख रहे थे।
भाभी, ये आप क्या कर रही हैं? ऐसे मत करो, लग जाएगी।
तुम ही तो बोले थे फ्री स्टाइल है, तो मैंने अपने हाथों को फ्री छोड़ दिया। अब जो भी करेंगे मेरे ये लंबे बाल करेंगे, चंपाकली वाले। इनमें जो गांव का चमेली वाला तेल चुपड़ कर लगाया है, ससुरा कहीं तो काम आए। हाँ नहीं तो।
पर भाभी उस तरफ दो लोग हैं, क्या कर रही हो यार भाभी? हाँ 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 हाँ, फिक्र मत करो आप सब। मैं तो बताना ही भूल गया था, मेरी सावरी अपने इन बालों से गांव में ट्रक खींच लिया करती थी। What truck? तो ऐसे ही थोड़ी ना प्यार किया मैंने सावरी से, प्रॉपर टैलेंट देखा है भाई।
सावरी अपने बालों को लपेटकर सिर के पीछे खींचती है और स्वीटी और रमोला चाहकर भी खुद को रोक नहीं पाती और सारी रस्सी सांवरी की ओर आ जाती है। साथ में बूढ़ी घोड़ी रमोला भी। सांवरी उसे संभालती है। अरे अरे सासू माँ, आराम से, अभी मुझे जीतते हुए भी तो देखना है तुमको। बोर्ड पर सांवरी टू और स्वीटी एक रहता है। डॉली और रमोला ये देखकर परेशान हो गए थे। गांव से हूँ इसलिए जड़ें मजबूत है मेरी, बालों की भी और जमीर की भी। अगली चुनौती बताओ अब।
अगली चुनौती होगी डांस, मगर ये फ्री स्टाइल नहीं होगा, ये किसी बॉलीवुड अभिनेत्री या एक्ट्रेस की कॉपी करने वाला डांस होगा।
अब सांवरी के चेहरे के बारह बज चुके थे। वही स्वीटी बहुत खुश होती है। पर आती नाच नचवाते तो नागिन से लेकर छिपकली सब बनकर यहीं दिखा देती। अब बॉलीवुड से किसका नाच नाचूं? अरे bhojpuri नहीं चलेगा क्या भैया? कहाँ फंसा दिए? सार्वजनिक और सामूहिक दोनों बेइज्जती आज तो तय रही। और स्वीटी कमरे में जाकर कुछ देर बाद वापस आती है। सब लोग स्वीटी को तो बस देखते ही रह गए थे। चलो मटक लो, अब जो होगा देखा जाएगा। सावरी नाचना शुरू करती है। एक पल का जीना फिर है खो जाना, टड़ंग टड़ंग टंग टड़ंग टड़ंग टंग। सावरी ऋतिक के स्टाइल में नाचती है। सब लोग हुटिंग करने लगते हैं। अरे लड़की का नाच बोला था, इसमें तो लड़का है। अरे वो है ऋतिक, बहुत हैंडसम लगता है। हाय, इस उम्र में भी धड़कन ही बढ़ा देता है। आंटी, ऋतिक नहीं ऋतिक। और मैडम बिहारन, जरा लड़की का नाच नाचिए। तभी सांवरी वहीं खड़ी होकर सिगरेट फूकने का इशारा करती है। अरे नहीं समझे, बीड़ी जलैले का स्टेप है ये।